देश में अब जल्द ही कई राज्यों में विधानसभा चुनाव होने हैं। उनमें से एक राज्य Jammu-Kashmir भी है, जहां चुनाव को लेकर राजनीतिक दलों ने अपनी कमर कस ली है। BJP भी घाटी में जीत का परचम लहराना चाहती है, इसे लेकर उसने नया दांव चला है, लेकिन ये चाल उसी पर भारी पड़ सकती है। तो कैसे बिगड़ सकता है समीकरण, देखते हैं ये रिपोर्ट।
Jammu-Kashmir के सियासी समीकरण को समझना इतना आसान नहीं है। यहाँ एक बाजी पूरे खेल को पलट सकती है। इसी खेल को अपने पाले में करने के लिए BJP ने अब नया दाव चला है। उसकी नजर गुर्जर समुदाय पर है। यही वजह है कि BJP ने Jammu-Kashmir से मुस्लिमों के गुर्जर बकरवाल समुदाय से आने वाले Ghulam Ali Khatana को राज्यसभा भेजा है। ये पहला मौका है जब गुर्जर समुदाय के किसी नेता को Jammu-Kashmir से उच्च सदन में भेजा गया है। Ghulam Ali Khatana ने उच्च सदन भेजे जाने पर कहा कि इससे पता चलता है कि BJP आखिरी आदमी के साथ भी न्याय करती है। ये देश के गरीब तबके के लिए जीत है। उन्होंने कहा कि पीएम नरेंद्र मोदी ने समाज के उपेक्षित तबके के उत्थान का अपना वादा पूरा किया है। अब भले ही BJP गुर्जर समुदाय की तरक्की की बात कर रही हो, लेकिन सच तो केवल सियासी समीकरण में छिपा है। दरअसल Jammu-Kashmir में मुस्लिम वोट बैंक की सियासत नेशनल कॉन्फ्रेंस, पीडीपी और कांग्रेस जैसे दल करते रहे हैं। यही नहीं, एक वर्ग आर्टिकल 370 को हटाने और राज्य के पुनर्गठन से सभी मुस्लिमों की असहमति की बात करता रहा है, लेकिन गुर्जर, बकरवाल और शिया समुदाय की राय थोड़ी अलग रही है। ऐसे में BJP इस वर्ग को अपने पाले में लाना चाहती है ताकि विपक्षी दलों के वोट बैंक में सेंध लगा सके। इसके अलावा जम्मू के बाहर भी वो अपनी पैठ बनाने के मौके तलाश रही है। माना जा रहा है कि Ghulam Ali Khatana को राज्यसभा भेजकर BJP ने यही समीकरण साधने की कोशिश की है। आबादी के लिहाज से भी देखें तो गुर्जर बकरवाल समुदाय की संख्या केंद्र शासित प्रदेश में 13 से 15 फीसदी के करीब है। इसी वोट बैंक को अपने पाले में करने के लिए BJP ने ये दाव चला है, लेकिन ये उस पर भारी भी पड़ सकता है, क्योंकि हिंदुत्व तो उसके हाथ से छूट सकता है, जिसका फायदा विरोधियों को होगा। db live ki report.